हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम करेंगे हमारे Transport And Communication का पार्ट फोर्थ यानी कि AIR Transport. इससे पहले आपको तीन लेक्चर हम लोग दे चुके हैं जिसमें हम लोगों ने पढ़ा था Road Transport के बारे में, Rail Transport के बारे में, Water Transport के बारे में और आज हम करेंगे AIR Transport के बारे में बात। अब आप में से लोग सोचेंगे कि इन चार के बाद ये टॉपिक खत्म हो जाएगा, तो नहीं, ये जो टॉपिक हमने किया है ये इंपॉर्टेंट है, लेकिन एग्जाम में इससे एमसीक्यूज आने के चांसेस हैं सिर्फ थर्टी परसेंट। जो नेक्स्ट लेक्चर हम लोगों का होगा जिसमें आप लोगों को मैं जे एंड के का करवाऊंगा। पहले मैंने सोचा था मैं जे एंड के का आपको एक ही लेक्चर दूंगा, लेकिन नहीं, मैं आपको जे एंड के का भी इसी तरीके से दूंगा जिसमें मैं आपको रेल, रोड, वाटर और AIR Transport का अलग अलग बताऊंगा। इससे क्या होगा, यहाँ पे आपकी कोई भी चीज स्किप नहीं होगी जो भी इंपॉर्टेंट होगी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो लेकिन अब आप लोग अगर सोचेंगे ये चार करने का पहले क्या फायदा, आपको इन चार में जो मैंने चीजें बताई हैं यहां से अब आपको ये सारी चीजें क्लियर होना स्टार्ट हो जाएगी और लेक्चर के बाद ही आपको हर एक चीज अपने आप याद रहेगी। ये लेक्चर आप लोगों को कल मिलना था, थोड़ा सा लेट हो गया मेरी गलती की वजह से, क्योंकि आप लोगों के लिए भी फिलहाल लॉकडाउन है, कर्फ्यू है। लेकिन आ, मैं सुबह ऑफिस जाता हूँ, ऑफिस से आके आ, मैं अभी काफ़ी सारी ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम कर रहा हूँ जिसके लिए हम लोगों ने एक पोस्ट भी डाला था, आप लोगों के साथ भी वो मैं शेयर कर दूंगा। अगर आपके नोन में भी कोई है जम्मू डिस्ट्रिक्ट में जो लोग डेली वेजर हैं या जिन लोगों के पास अभी राशन नहीं है, आप लोग उनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स या अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, तो हम लोग उन्हें कॉन्टैक्ट करने की कोशिश करेंगे। सुबह से लेकर अभी तक थर्टी फाइव लोगों की मेल आ चुकी थी, तो आप लोगों को मैं बता दूं तो इसमें काफ़ी दिन निकल जाता है मेरा, शाम को साढ़े छः सात बज जाते हैं, तो इसीलिए लेक्चर जो है वो एक दिन आपको लेट मिल रहा है। लेकिन कल सैटरडे संडे ऑफ है, मैं कोशिश करूंगा ये जो हमारा पार्ट है हम लोग इसको फिफ्टी परसेंट कल ख़त्म कर दें, कल और परसों लगा के, और उसके बाद मैं आपके लिए लेके आऊँगा एमसीक्यूज जिसमें आप लोगों को सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं कवर करवा दूंगा। और कम्युनिकेशन आपका एक ही लेक्चर का काम है, इसमें ज़्यादा आपको करने की ज़रूरत नहीं है। तो जो भी लोग पहली बार ये चैनल देख रहे हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको हर एक अपडेट मिलता रहे। अब हम बात करेंगे यहाँ पे एक और चीज़, मैं हर लेक्चर से पहले आपको एक रिमाइंडर दे रहा हूँ। ये वाला ज़रूरी क्यों है आप लोगों को रिमाइंडर, क्योंकि आप लोगों को नहीं पता अभी एग्जाम कब होंगे, कितने एग्जाम, कितना डिले होगा ये, तो आप लोगों को कोई लेना देना नहीं है एग्जाम कब होता है आपका। थर्टीएथ मई को आपका एग्जाम है हमारे साथ यहाँ पे finance account assistant mock test third आप लोगों को देना है। पहला और दूसरा बहुत सारे लोग दे चुके हैं, ढाई हजार तीन हजार से ज्यादा दे चुके हैं। अगर आप लोगों ने नहीं दिया आप लोग वो भी जाकर दे सकते हैं। ऑलीबोर्ड की ऐप पे ये टेस्ट होते हैं, आप लोगों को इतना पता है। तो चलिए अब हम बात करते हैं आगे डिटेल में क्या होता है यहाँ पे हमारा AIR Transport. इससे पहले मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट हम लोगों ने लैंड कवर कर दिया है, पाइपलाइन जो है आपका एमसीक्यूज में कवर होगा, वाटर हमने पढ़ा, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने पढ़े हैं जो सबसे ज्यादा आपके रिलेटेड है जिससे एमसीक्यूज बन के आते हैं। उसके अलावा हमने पढ़ा, आज पढ़ेंगे हम लोग AIR Transport जिसमें हम नेशनल इंटरनेशनल को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं AIR Transport के साथ। सबसे पहली चीज, अब यहाँ पे जो एक चीज बनती है जो हम लोगों ने पढ़ी है, मैंने आपको बताया, अगर आपसे पूछा जाए चीपेस्ट कौन सा है, चीपेस्ट मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट कौन सा है, तो वो हमने पढ़ा था Water Transport. अगर आपसे पूछा जाए फास्टेस्ट कौन सा है, तो फास्टेस्ट है आपका AIR Transport. ये आपको दोनों याद रखना है, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आपसे एमसीक्यू यहाँ पे पूछा जाए तो AIR Transport बेसिकली है क्या, तो air transport fastest mean of movement है one from one place to another. अब आप लोगों ने देखा होगा जम्मू से अगर मैं बात करूं श्रीनगर जाने के लिए तो हम लोगों को तकरीबन तकरीबन टाइम लगता है, अगर हम रोड बाय रोड जाएं तो आठ घंटे आप लोग मान के चलें। वहीं अगर हमें जम्मू से श्रीनगर जाना है तो ये हम लोग मैक्सिमम टू मैक्सिमम 40 मिनट में कवर कर लेते हैं। तो कहाँ आठ घंटे, कहाँ 40 मिनट। तो ये आपका क्या है, फास्टेस्ट मीन ऑफ मूवमेंट है एक जगह से लेके दूसरी जगह जाने के लिए। डिस्टेंस काफी कम हो जाता है, ट्रैवल टाइम हमारा बहुत बचता है, जिसकी वजह से इसको आ, काफी सारे लोग प्रेफर करते हैं। लेकिन अगर हम बात करें क्या ये चीपेस्ट है, तो ये चीपेस्ट नहीं है। आप लोगों ने एयर टिकट्स देखी होंगी। अब यहाँ पे ये चीजें आई कैसे, हमने एक चीज देखी थी, क्या रेलवेज कौन लेके आया था, रेलवेज लेके आए थे हमारे ब्रिटिशर्स। किसके लिए लाए थे, क्या लोगों के लिए? नहीं, वो अपने फायदे के लिए चीजें लेके आए थे। हमने वहां पे चीजें देखी। वैसे ही AIR Transport इंडिया में शुरुआत कब हुई, तो वो हुई थी 1911 में। अब ये क्वेश्चन आपको याद रखना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोगों को पूछा जा सकता है। जब क्विक रिवीजन होगी तब सारा डिस्कस हम करेंगे। 1911 में ये आया था जब airmail operation commenced over a little distance of 10 kilometre between Allahabad and Naini. अब ये दोनों जगह आपको याद रखनी है, कब शुरू हुआ 1911 में, कितना डिस्टेंस था ये भी आपको पता होना चाहिए। 10 किलोमीटर ही सिर्फ ये चली थी। कहां से लेके कहां तक, इलाहाबाद से लेके ये चली थी सिर्फ नैनी तक। तो ये आपको याद रखना है। लेकिन वापस से जब ब्रिटिशर्स थे, ब्रिटिशर्स ने जो चीजें की वो सिर्फ अपने फायदे के लिए की। वहां पे रेल हो या रोडवेज हो या वाटरवेज हो, जो भी चीजें थी, लेकिन जो सही डेवलपमेंट हमें देखने को मिली वो कब देखने को मिली हमें, पोस्ट इंडिपेंडेंस पीरियड के बाद। जब इंडिपेंडेंस हमें मिल गई 1947 के बाद, बहुत सारी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस बनाई गई जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है आपकी एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। हम डिटेल में बात करेंगे एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के जो रिसेंट प्रोग्राम चले हैं उस पर भी बात करेंगे। तो इन्होंने क्या किया, basically airport authority of India के बनने के बाद बहुत सारे प्रोजेक्ट्स आए जिसके तहत हमने जो एयर में अगर हम बात करें AIR Transport में काफ़ी सारी डेवलपमेंट हम लोगों ने की है। सारी हम बात करेंगे, उड़ान स्कीम क्या आई, नेशनल कनेक्टिविटी क्या आया, सारा पूरा हम डिटेल में पढ़ेंगे। अब थोड़ा सा हम यहाँ पे हिस्ट्री को देख लेते हैं इंडियन एयरलाइंस के बारे में। सबसे पहली चीज़ मैंने आपको लोगों को बताई, 1911 में पहली बार इंडिया में AIR Transport जो था वो लॉन्च किया गया। कहाँ से कहाँ तक? इलाहाबाद से नैनी तक, सिर्फ 10 किलोमीटर का ही सफर था ये। इलाहाबाद से लेके कहाँ तक, ये आपको जगह याद रखनी है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। उसके बाद 1947 में क्या हुआ, चार मेजर कंपनीज आई इंटरनेशनल इंडियन नेशनल एयरवेज के, uh, जिसमें एक थी आपकी Indian National Airways, Tata Sons Limited, Air Services of India और डेक्कन एयरवेज। ये चार आपकी आई 1947 में। नाम चारों के याद आपको नहीं रखने हैं, बट आपको पता होना चाहिए कैसे कैसे क्या हुआ, डेवलपमेंट हुआ। फिर 1951 में क्या आया, चार और कंपनीज ने ज्वाइन की सर्विसेज, जिसमें एक थी आपकी भारत एयरवेज, हिमालयन एविएशन लिमिटेड और Airways India and Kalinga Airlines. इन चार ने आके ज्वाइन किया। और 1953 में फिर क्या हुआ, AIR Transport वॉज नेशनलाइज्ड। अब ये लाइन आपको याद रखनी है, अगर आपसे पूछा जाए AIR Transport को कब नेशनलाइज किया गया, तो ये किया गया था आपका 1953 में। यहां पे अब कंफ्यूजन क्या होती है, नेशनल हाईवेज के लिए हमने देखा कौन होता है, एनएचएआई। नेशनल वाटरवेज के लिए हमने देखा क्या होता है, International Waterways Authority of India. वैसे ही एयरपोर्ट्स के लिए किसको बनाया गया, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। अब लेकिन क्या ये बात एयरपोर्ट अथॉरिटी की की गई है? नहीं, आपको कंफ्यूजन नहीं करनी है यहाँ पे क्रिएट। मैं आगे जैसे जैसे लेक्चर चलता जाएगा आपको सारी चीजें क्लियर होती जाएंगी। नेशनलाइज्ड हुई और दो कॉर्पोरेशन थी, Air India International and Indian Airlines were formed. Now Indian Airlines is known as Indian. तो ये आपको ज्यादा डिटेल में नहीं याद रखना, आपको सिर्फ ये याद रखना है कि नेशनलाइज्ड कब हुई, 1953 में हुई। अब हम बात करेंगे थोड़ा सा और डिटेल में। 2020 तक की अगर हम बात करें तो डोमेस्टिक मूवमेंट में अभी तक तकरीबन तकरीबन अगर बात करें तो 5 करोड़ पैसेंजर्स और 23 लाख मैट्रिक टन कार्गो। अब क्या आपका AIR Transport सिर्फ पैसेंजर्स को लेके जाने में काम करता है या मदद करता है? तो नहीं, ऐसा नहीं है। कौन सी चीज़ें हैं यहाँ पे आपके AIR Transport में पैसेंजर्स तो ट्रैवल करते ही करते हैं, लेकिन कार्गो यानी कि जो आपका सामान हो गया, वो सब लेके जाने में भी आपके AIR Transport काफ़ी मदद करता है। पवन हंस एक बहुत इंपॉर्टेंट नाम है यहाँ पे, जो कि हेलीकॉप्टर सर्विस प्रोवाइड करता है। हेलीकॉप्टर टैक्सीज जो चलती हैं यहाँ पे, अगर हमें शिमला से जम्मू आना है या कश्मीर जाना है या लद्दाख जाना है, तो ये आपको याद रखना है। हिली एरियाज में खास तौर पे ये ऑपरेट करता है और टूरिस्ट जो है वो नॉर्थ ईस्टर्न एरियाज की अगर हम बात करें तो वहाँ पे करता है। तो ये आप लोगों को याद रखना है। टूरिज्म के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है पवन हंस, तो इससे ज़्यादा आपको डिटेल में याद नहीं रखना है। अब जो यहाँ पे हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे वो आपको थोड़े से ध्यान से सुनने हैं, थोड़े से ज़्यादा ही आपको ध्यान से सुनने हैं ताकि आपको हर एक चीज़ क्लियर हो जाए। अब यहाँ पे सबसे पहली चीज़ जो हम लोगों ने अभी बात की, airport authority of India. Airport authority of India आप लोगों का होमवर्क, होमवर्क का देने का मेन मकसद ये है कि इससे आप लोग सर्च करते हैं या आप सीधा कमेंट बॉक्स में चले जाएं, आपको एक्स्ट्रा नॉलेज मिलती है और जो चीज़ आप खुद सर्च करते हैं मैं ये मानता हूँ कि वो आपको ज़्यादा देर तक याद रहती है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया कब बनाई गई? तो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया 1995 में बनाई गई। आपको बताना है कि इस समय इसका हेड कौन है, current head airport authority of India का कौन है, जिसके तहत क्या चीज़ें की गई, ये किसके अंडर आती है, तो ये आती है airport authority of India act 1994, ministry of civil aviation के अंडर ये आती है। तो ये आपको याद रखना है। हम लोगों ने देखा एनएचएआई किसके अंडर आती है, हम लोगों ने पढ़ा था। हम लोगों ने ये देखा था कि वाटरवेज किसके अंडर आते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के अंडर आते हैं, एनएचएआई आते हैं रोड एंड ट्रांसपोर्ट के अंडर। कौन है मिनिस्टर? नितिन गडकरी जी। इसके अलावा हम लोगों ने देखा वाटरवेज किसके अंडर आते हैं, international waterways authority of India, तो ये आती है शिपिंग, एक्सपोर्ट, ये सबके अंडर कौन है? मानसुख मांडविया जी। और यहाँ पे अगर हम बात करें एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया किसके अंडर आती है, तो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया आपकी आती है, एक सेकेंड मैं इसको थोड़ा सा सेट कर दूं, हाँ, तो आपकी एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया किसके अंडर आती है, एक सेकेंड रुकिएगा, तो ये आती है आपकी मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंडर। तो अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट अभी रिसेंटली इनके चले हैं, आपको इनके बारे में बस एक बार ही रीड करना है आपको ताकि यह याद रहे। Automatic dependent surveillance system ADSS इन्होंने स्टार्ट किया था। First nation in South East Asia to implement ADSS at Chennai Kolkata air traffic control centre, तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा एक गगन प्रोजेक्ट जो है वो चल रहा है एआई, जो हमारी एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है उनका, इसके तहत जो इनकी बेसिकली एक अलायंस बनी गई है या फिर इसरो के साथ मिलके काम कर रहा है।
और इनका काम क्या है यहाँ पे, to get navigational requirement of the aircraft, navigation signal received from the global positioning system यानी कि जीपीएस वुड बी ऑगमेंटेड। तो ये गगन प्रोजेक्ट है, आपको याद रखना है गगन प्रोजेक्ट किस किस के बीच में चल रहा है। तो ये चल रहा है आपका एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया और इसरो के बीच में। अब जैसे जीपीएस है वैसे ही हम लोग एक अपना लेके आ रहे हैं नाविक, ये हम डिटेल में जब एमसीक्यूज आएंगे मैं वहां कवर करवाऊंगा। परफॉर्मेंस बेस्ड नेविगेशन भी शुरू किया है इन्होंने एक अपना प्रो, नया प्रोजेक्ट। तो इसके तहत क्या होता है, परफॉर्मेंस बेस्ड नेविगेशन प्रोसीजर कहाँ पे है, दिल्ली, मुंबई और अहमदाबाद। तो ये आपको बस इतना याद रखना है, इसके अलावा आपको एयरपोर्ट अथॉरिटी के बारे में याद नहीं रखना है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज जो आपके करंट अफेयर से भी रिलेटेड है, हम लोगों ने पढ़ी थी 2016 में एक चीज जो हमारी Water Transport में आई थी, वो क्या थी, हम लोगों ने इस चीज़ को पढ़ा था Water Transport में 2016 में आई थी। आप लोग कमेंट करके बताइएगा, इससे आपका पुराना लेक्चर भी रिवाइज होगा और आपको याद रहेंगी चीज़ें। वैसे ही सिमिलर तरीके से नेशनल सिविल एविएशन पॉलिसी को भी इंट्रोड्यूस किया गया था 2016 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। ये पहली बार किया गया था जब एक सिविल एविएशन पॉलिसी को फॉर्मुलेट किया गया था इंडिपेंडेंस के बाद से, क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा 2015-16 के बीच में बहुत सारी चीज़ें आई थी कि सिर्फ जो अपर क्लास है वही AIR Transport यानी कि प्लेन्स में ट्रैवल कर सकते हैं। तो इनकी कोशिश क्या थी जिसमें जो फेयर है उन्हें कम किया जाए, कनेक्टिविटी ज़्यादा की जाए और जो आम लोग हैं उन्हें भी AIR Transport में इंक्लूड किया जाए कि वो भी उसमें ट्रैवल कर सकते हैं। तो ये पहली पॉलिसी थी इंडिपेंडेंस के बाद और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है नेशनल सिविल एविएशन पॉलिसी। तो ये पॉलिसी का बेसिकली क्या काम था कि 22 एरिया जो है इंडियन सिविल, सिविल एविएशन के सेक्टर के अंडर, उन्हें आपस में कनेक्ट किया जाए। मेन क्रक्स क्या था पॉलिसी का, air travel affordable and convenient to the common people and to make regional air connectivity a reality. अभी तक आप लोगों ने देखा था चीज़ें कि जो एयर ट्रैवल हो रहा था, जो चीज़ें चल रही थी, जम्मू से आप दिल्ली जा सकते हैं, जम्मू से आप श्रीनगर जा सकते हैं, सिर्फ इसी तरीके से था, काफ़ी कम लिमिटेड एरिया तक कनेक्टिविटी थी। तो इस स्कीम के अंडर या इस पॉलिसी के अंडर बेसिकली क्या किया गया था, नेशनल सिविल एविएशन पॉलिसी के अंडर ये किया गया था कि अफोर्डेबल बनानी है पहली चीज़ कि जो मिडिल क्लास लोग हैं वो भी ट्रैवल कर सकें। दूसरी चीज़ का क्या देखा गया था कि जो रीजनल कनेक्टिविटी है, एयर कनेक्टिविटी, उसको स्ट्रॉन्ग किया जाए। तो इसके लिए आपकी नेशनल सिविल एविएशन पॉलिसी आई थी। कब आई थी आपको याद रखना है 2016 में। और इसी के साथ एक सबसे इंपॉर्टेंट स्कीम जो आई थी जो आपको याद रखनी है, उड़ान स्कीम, यानी कि उड़े देश का आम नागरिक, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये।
ये क्या था? ये एक रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, जिसका मेन ऑब्जेक्टिव सिर्फ ये था कि make air travel affordable and convenient for the common man. National civil aviation policy हमने पढ़ी, लेकिन स्कीम कौन सी थी? तो स्कीम है आपकी उड़ान स्कीम। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ये हैं चार। एग्जाम में आप लोगों ने देखा आपको मैच द फॉलोइंग भी पूछे जाते हैं JKSSB के द्वारा, तो हो सकता है आपको इस फॉर्म में पूछा जाए। उड़ान स्कीम किसके लिए बनाई गई थी? जो आपकी कनेक्टिविटी होगी एयर ट्रैवल के द्वारा उसको बढ़ाने के लिए, यानी कि अगर आप लोग पहले एक रीजन से दूसरी रीजन तक नहीं जा सकते थे उसको इम्प्रूव करने के लिए उड़ान स्कीम को लेके आए, आया गया था, जिसके तहत अफोर्डेबल हो, यानी कि जो प्राइसेस है उसको कम हो। पच्चीस सौ रुपये रखा गया था पहले सिर्फ प्राइस, ये आपको याद नहीं रखना है। भारतमाला प्रोजेक्ट ये मैंने आपको बताया था, ये किसके लिए था? ये रोड और हाईवे प्रोजेक्ट को कनेक्टिविटी को इंक्रीज करने के लिए। इसका जो डेडलाइन थी या जो इसका टारगेट था वो 2025 हो गया है शायद से, एक बार आप लोग कंफर्म करके बता दीजिएगा। पहले मैंने आपको 2022 बोला था, तो ये आप क्रॉस चेक करके इसको ठीक कर दीजिएगा। तीसरा हमने पढ़ा था सागर माला प्रोजेक्ट, ये क्या है? वाटरवेज और कोस्ट लाइन की कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए। और चौथा जो आपके कम्युनिकेशन में आ जाएगा, ये आ गया आपका डिजिटल इंडिया, जिसके तहत आपकी ऑनलाइन मोड के थ्रू कनेक्टिविटी बढ़ाई जाए। तो ये चारों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रोड के लिए आप लोगों का आ गया कौन सा? भारतमाला। वाटर के लिए आपका आ गया सागरमाला। एयर कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए आपका आ गया उड़ान, और डिजिटल ये आ गया आपका ऑनलाइन मोड में कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए आपका डिजिटल इंडिया। तो आई होप आपको ये चार याद हुए होंगे। मैं बिल्कुल बेसिक टू द पॉइंट चीजें करवाने की कोशिश कर रहा हूं। अब यहाँ पे एक चीज और आप लोगों ने देखी होगी AIR Transport के अंडर ही पिछले कोविड के दौरान, जब पिछले साल ये चीज देखने को मिली थी हमें, ट्रैवल बबल क्या होता है या फिर एयर बबल क्या होगा, या फिर आप लोग इसे AIR Transport बबल भी कह सकते हैं, ये क्या था? तो ये government of all the nations is implementing the travel bubble और एयर बबल, जिसके तहत क्या हुआ था, एग्रीमेंट हुआ था कंट्रीज के लिए, जिसमें आप लोगों को कहा गया था जो लार्ज नंबर ऑफ क्वारंटाइन होते थे लोग, या फिर हम कोविड नाइन्टीन टेस्टिंग रूल्स होते थे अराइवल, जब भी आप कहीं जाओ, अभी इनफैक्ट आज भी अगर आप श्रीनगर में आ रहे हो किसी बाहर की फ्लाइट से आपके टेस्ट होते हैं, ये सब चीज़ें होती है। तो ये इस एग्रीमेंट के तहत एयर बबल के, या फिर जिसे हम लोग क्या कह सकते हैं travel corridor, a system is establish between the two nations that perceive each other to be safe. अब क्या है यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, मान लीजिए जैसे आप लोग इंडिया आ रहे हैं यूएसए से आज की डेट में। तो आज की डेट में आप लोगों ने देखा है कि इंडिया में काफ़ी ज़्यादा कोविड के केसेस आ रहे हैं। इसके तहत हो सकता है कि यूएसए ये ना माने, ये मैं एक एग्जांपल के तौर में कह रहा हूँ। अब फॉर एग्जांपल यूएसए की अगर हम बात करें और बात करें यहाँ पे इसराइल की या फिर किसी और कंट्री की जहाँ पे सब लोगों को कोविड के दो दो डोज लग चुके हैं, तो ये इन दोनों ने आपस में क्या किया है, इन दोनों ने आपस में एग्रीमेंट साइन किया है और ये कंसिडर करते हैं एक दूसरे को सेफ है कोविड के रिलेटेड। तो यहाँ पे क्या है, तो ये लो करता है carriers of both the countries to fly fly passenger either way without any restriction. तो ऐसा नहीं है कि आप वहां जाएंगे आपके वापस टेस्ट होंगे, आपको क्वारंटाइन सेंटर भेजा जाएगा, तो ये ऐसा नहीं होता। तो ये आपको याद रखना है किसके तहत हुआ था, तो ये हुआ था आपका AIR Transport बबल के अंडर। ये आपका करंट इवेंट में भी आ जाता है, इसीलिए आपको याद रखनी है चीजें। JKSSB आप बहुत घुमा के क्वेश्चंस पूछता है। अब यहाँ पे एक और चीज़ आपको बतानी है, क्योंकि ये करंट अफेयर्स के रिलेटेड ही है, तो आप लोगों को याद रखने में आसानी होगी। मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बताता हूँ। अभी हम लोगों ने पढ़ा रीजनल कनेक्टिविटी के बारे में, यानी कि हम लोगों ने एक चीज़ पढ़ी क्या, उड़ान स्कीम के बारे में हम लोगों ने पढ़ा। इसके तहत क्या क्या टारगेट रखे गए थे, एक रखा गया था कि रीजनल कनेक्टिविटी जो है उसको बढ़ाया जाए, कि पहले जो अगर लिमिटेड एरियाज में फ्लाइट जाती थी उसको चेंज करके। दूसरी एक कंडीशन रखी गई थी फाइव बाई ट्वेंटी। अब फाइव बाई ट्वेंटी का क्या मतलब होता है, फाइव बाई ट्वेंटी एक रूल आया था जिसके तहत कहा गया था कि कोई भी अगर आपकी डोमेस्टिक एयरलाइन है उसको अगर इंटरनेशनल फ्लाई करना है तो उसको पाँच साल डोमेस्टिक जो है फ्लाइंग का एक्सपीरियंस होना चाहिए, या फिर उसके पास एटलीस्ट बीस एयरक्राफ्ट होने चाहिए। तो ये फाइव बाई ट्वेंटी रूल काफ़ी इंपॉर्टेंट है AIR Transport के रिलेटेड। लेकिन अगर अब आप यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाए, एक चीज आप लोगों के सामने है करंट अफेयर में, ये अभी हाल ही में शायद लास्ट टू लास्ट ईयर हुई थी, फाइव बाई ट्वेंटी रूल को हटाया गया था किसके लिए, तो ये आपको याद रखना है। एयर इंडिया की एक सब्सिडरी है अलायंस एयर, तो इसने क्या किया था, इसने इन दोनों ये जो रूल है फाइव बाई ट्वेंटी, ये ना ही इसको पाँच साल हुए थे, ना ही इसके बाद बीस बड़े एयरक्राफ्ट है, फिर भी इन्होंने क्या किया था, इंटरनेशनल फ्लाइट जो थी वो कर, कराई कहाँ से कहाँ, इंडिया से लेके श्रीलंका तक। इसलिए फाइव बाई ट्वेंटी रूल आपको समझना जरूरी था। एग्जाम में हो सकता है क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछा जाए कि आ, कौन सी ऐसी एयरलाइन है जिसने फाइव बाई ट्वेंटी रूल को आ, जिसके लिए five by twenty rule change हुआ हो, तो आपको समझना चाहिए कि फाइव बाई ट्वेंटी रूल होता क्या है। फाइव हो गया आपका कि पाँच साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, बीस आ गया कि आपके पास बीस एयरक्राफ्ट होने चाहिए। तो ये जो चीज़ थी, ये आपकी जो अलायंस एयर है इसके पास दोनों नहीं थे, लेकिन फिर भी इसने अभी हाल ही में श्रीलंका में ट्रैवल करा है, तो आपको ये याद रखनी है चीज़। वंदे भारत मिशन हुआ था, मैंने आपको वाटर वेज जब हमने Water Transport किया था तब भी बताया था। इंडियंस को इवैक्यूएट करा गया था कंट्री से। आपसे पूछा जा सकता है उस मिशन का नाम क्या था, तो वो मिशन था वंदे भारत। इससे ज़्यादा आपको याद नहीं रखना क्योंकि हर एक कंट्री में ये गए थे फ्लाइट्स, तो आपको इतना ही याद रखना है। इसके अलावा पहली हेलीकॉप्टर समिट कहाँ पे हुई थी, तो ये हुई थी आपकी उत्तराखंड देहरादून में। बाकी जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होंगे उसको मैं आपको एमसीक्यूज में कवर करवाऊंगा। यहाँ पे मैंने आपको ये चीज़ करवाने की कोशिश की है। अगर आपसे और बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं जो करंट अफेयर के रिलेटेड है, उसके लिए मुझे पिछले दो साल के करंट अफेयर जो है वो सारे के सारे ढूंढने पड़ेंगे। जो जो आपका ट्रांसपोर्ट के रिलेटेड क्वेश्चन आया है उसको निकालना पड़ेगा, तो उसके लिए काफ़ी मेहनत लगती है। अभी मैंने आपको बताया कि मैं जो कर रहा हूँ चीज़ें उसके लिए मुझे इतना टाइम नहीं मिल पा रहा, फिर भी मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि आपके लेक्चर्स नहीं रुकेंगे, लेक्चर्स आपके इसी स्पीड में चलते रहेंगे। हो सकता है बीच में एक आधा दिन आपका लेक्चर डिले हो जाए। तो अब हम बात करेंगे हमारे लास्ट स्टेप पे, जो होता है हमारा क्विक रिवीजन, जिसमें आप लोगों को सारी चीज़ें एक बार मैं जो पढ़ाता हूँ वो सारी रिवाइज करवा दूँ। सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट कितने तरीके के होते हैं आपका। आज हमने पढ़ा एयर, इसके अलावा हमने पढ़ा रोड, यानी कि रोड को हमने दो में किया है, होता कौन सा ये बेसिकली, तो ये है आपका लैंड, और तीसरा आपका आता है वाटरवेज। अब आज हमने चीज़ें जो पढ़ी, हमने पहली चीज़ पढ़ी AIR Transport के रिलेटेड, वो ये पढ़ी कि ये क्या है हमारी, ये है हमारी fastest mode of transport. Fastest जो मोड है इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें टाइम कम लगता है, हमारा टाइम बहुत सेव होता है, जो हमारा डिस्टेंस है वो हम जल्दी कवर कर सकते हैं। दूसरी चीज़ हम लोगों ने यहाँ पे पढ़ी कि इंडिया में कब शुरुआत हुई इसकी, तो वो हुई थी हमारी 1911 में। कहाँ से लेके कहाँ तक हुई थी, तो ये करी गई थी इलाहाबाद से लेके कहाँ तक, नैनी तक। अब टोटल डिस्टेंस कितना था इसका, तो टोटल डिस्टेंस था इसका सिर्फ 10 किलोमीटर। उसके बाद हम लोगों ने चीज़ें यहाँ पे पढ़ी, हमने थोड़ी सी हिस्ट्री देखी। 1947 में हम लोगों ने क्या देखा, इसके बाद 1947 में जो है चार मेजर कंपनीज आई थी। आपको चार मेजर कंपनीज के नाम नहीं याद रखने, लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि वो चार कौन सी थी। चार मेजर कंपनीज में पहली थी आपकी Indian National Airways, Tata Sun Limited, third आपकी थी एयर सर्विसेज ऑफ इंडिया, और फोर्थ आपकी आ गई डेक्कन एयरवेज। 1947 के बाद चीजें किस तरीके से हुई, 1951 में चार मेजर कंपनीज जो थी वो और इंक्लूड हुई इन सर्विसेज में, जिसके में चार कंपनीज कौन कौन सी थी, Bharat Airways, second one is Himalayan Aviation Limited, थर्ड आई हमारी कौन सी, एयरवेज इंडिया, और फोर्थ आई हमारी कलिंगा एयरलाइंस। तो ये तो 1951 तक गया। 1953 में क्या हुआ? 1953 में आपको याद रखना है नेशनलाइज्ड हुआ क्या, AIR Transport. और दो was national two corporation Air India International और एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस वर फॉर्म्ड। तो क्या हुआ बेसिकली, कौन कौन सी फॉर्म हुई थी? एयर इंडिया इंटरनेशनल और आपकी जो दूसरी थी वो थी इंडियन एयरलाइंस। तो ये तो हमने पढ़ा पहले थोड़ी सी हिस्ट्री के बारे में। उसके बाद 2010 तक कितने हुए? पवन हंस क्या है? पवन हंस एक आप लोगों का जो है वो क्या करता है, हेलीकॉप्टर सर्विस प्रोवाइडर है, तो आपको ये भी याद रखना है। टूरिज्म में काफी हेल्प करता है पवन हंस आपका। इसके अलावा क्या आई हमारी एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, कब बनाई गई, कब एस्टेब्लिश हुई? 1995 में। किस एक्ट के अंडर आई ये? तो ये आपको याद रखना है, ये आई आपकी airports authority of India act 1994। यहाँ पे इस डेट को याद रखना है, 1994 एक्ट में है, 1995 में ये आई है। और काफी सारे इसके प्रोजेक्ट जो है वो चल रहे हैं, जिसमें एक आपका आ जाता है ए डी एस एस यानी कि ऑटोमेटिक डिपेंडेंस सर्विलेंस सिस्टम। दूसरा आपका आ जाता है यहाँ पे गगन प्रोजेक्ट, किसके साथ कर रहा है ये? तो ये कर रहा है आपका इसरो के साथ। तीसरा आपका आ जाता है परफॉर्मेंस बेस्ड नेविगेशन। तो इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट चीज आई है वो क्या आई? वो आई आपकी national civil aviation policy. Most important question, कब आई ये? ये आई 2016 में। इसका एम क्या था? इसका एम था जो भी आपका AIR Transport है उसको अफोर्डेबल करा जाए, रीजनल कनेक्टिविटी आपकी बढ़ाई जाए। तो ये आप लोगों का इंट्रोड्यूस हुआ 2016 में और पहली ऐसी पॉलिसी थी इंडिपेंडेंस के बाद जो लेके आई गई थी, तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट स्कीम है आपकी, वो है आपकी उड़ान स्कीम। उड़ान स्कीम का भी मेन जो टारगेट है, या मेन जो टारगेट था वो यही था कि अफोर्डेबल किया जाए यहाँ पे और रीजनल कनेक्टिविटी को स्ट्रॉन्ग किया जाए। इसके अलावा उड़ान स्कीम आ गई हमारी किसके लिए? AIR Transport के लिए। भारतमाला हम लोगों ने पढ़ा किसके लिए है? हमारी रोड्स के लिए। तीसरी हम लोगों ने यहाँ पे पढ़ी थी क्या?
सागरमाला, ये आ गई हमारी कौन सी कनेक्टिविटी स्ट्रॉन्ग करने के लिए, वाटर और कोस्ट लाइन के लिए। आ, इसके अलावा जो हमारी एक आई थी वो आई थी डिजिटल इंडिया स्कीम, जो ऑनलाइन कोशिश की गई थी मोड में आ, हम लोगों को जितने भी ऑनलाइन है चीज़ें उसके तहत कनेक्टिविटी स्ट्रॉन्ग की जाए। इसके अलावा हम लोगों ने एक चीज़ पढ़ी एयर बबल, या फिर हम बात करें इसी का ही एक और नाम है ट्रैवल बबल, और या फिर अगर हम बात करें AIR Transport बबल, तो ये जो है ये क्या था, तो ये आपका था एग्रीमेंट एक साइन होना स्टार्ट हुआ था कोविड के बाद, जिसके तहत दो कंट्रीज आप लोगों की क्या कंसीडर करती हैं एक दूसरे को सेफ, और जिसके तहत आप लोगों की जो भी रिस्ट्रिक्शंस हैं वो क्या कर दी जाती हैं, हटा दी जाती है, जैसे कि क्वारंटाइन सेंटर नहीं होगा, क्वारंटाइन सेंटर के बाद अगर हम बात करें टेस्टिंग नहीं होगी, तो ये सब चीज़ें हैं एयर बबल ट्रैवल बबल के तहत। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ थी जो शायद से मैं लेक्चर में स्किप कर गया हूँ, फ्री स्काईज एग्रीमेंट है शायद से एक, इसके तहत क्या होता है, ये आप लोग दूसरे की स्पेस यूज़ कर सकते हैं। इंडिया ने पहली बार किसके साथ किया था, तो ये किया गया था आपका ग्रीस के साथ। अगर इसमें कुछ गड़बड़ होगी तो मैं आपको एक अगले लेक्चर में क्लियर कर दूंगा। फाइव बाई ट्वेंटी रूल उड़ान के तहत डिसाइड किया गया था रीजनल कनेक्टिविटी के अलावा। फाइव बाई ट्वेंटी में है कि आपका पाँच साल का क्या होना चाहिए एक्सपीरियंस, या फिर बीस आपके पास क्या होने चाहिए एयरक्राफ्ट, तभी आप लोग क्या कर सकते हैं इंटरनेशनल ट्रैवल कर सकते हैं अपनी एयरलाइंस के साथ। लेकिन ये जो है इसको चेंज किया गया था किसके लिए, एयर इंडिया की एक सब्सिडरी है, एयर इंडिया नहीं लिखना वहां पे अगर आएगा तो, एयर इंडिया की सब्सिडरी है, क्या नाम है उसका, अलायंस एयर, और इन्होंने कहां से कहां किया था, इंडिया से लेके श्रीलंका तक। इसके अलावा कोविड के दौरान वंदे भारत मिशन जो है हम लोगों का वो किया गया था, जितने भी हमारे इंडियंस फंसे थे बाहर उन्हें बाहर निकालने के लिए। और आप लोगों की जो हेलीकॉप्टर सबमिट हुई थी पहली बार वो कहाँ पे हुई थी, वो हुई थी आपकी देहरादून में। इसके अलावा काफ़ी सारे करंट अफेयर्स ऐसे मुझे अभी भी याद है। पहली आपकी कौन सी एयरलाइन है जो कार्गो के लिए यूज़ की गई थी, यानी कि कोविड के दौरान जो सामान यहाँ से वहाँ पहुँचाने के लिए ऐसे कार्गो प्लेन्स अलग होते हैं, लेकिन कौन सी ऐसी है जिसने अपनी सीट्स पे सामान लेके आए थे, तो वो थे स्पाइस जेट। तो ये सब चीज़ें मेरे को ढूंढनी पड़ेंगी, मैं ढूंढ के आप लोगों के लिए ले आऊँगा दो, एक दो साल के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हैं एमसीक्यूज की फॉर्म में, ताकि आपको सब चीज़ें याद हो। तो ये था हमारा air transport of India. I hope आपको चीज़ें याद हुई होंगी, जो चीज़ मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ वो आप लोग समझ चुके होंगे।
आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा कि आपको लेक्चर कैसा लगता है, क्योंकि इसके लिए काफ़ी मेहनत लगती है। ऐसा नहीं है कि मैं बैठता हूँ, एक पीडीएफ उठाता हूँ, वहाँ से चीज़ लेके आपके लिए आ जाता हूँ। चार पांच जगह से मुझे चीज़ें देखनी पड़ती हैं, उसके बाद मैं ये लेके आता हूँ। तो I hope आपको लेक्चर पसंद आया होगा। आप लाइक कर दीजिएगा इसको ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले। और अभी आप लोगों का सिर्फ एक ही काम है कि आप लोग क्या करें, अपने घरों पे रहें, सिर्फ और सिर्फ घरों पे रहें, क्योंकि काफ़ी सीरियस इशू चल रहा है यहाँ पे। कोविड को आप बिल्कुल लाइटली मत लें। न्यूज़ देखना आप लोग बंद कर दें, न्यूज़ मत देखें करें, अपने घरों पे रहें। घरों पे ही आप कोशिश करें तो वॉक करा करें, ज़्यादा स्ट्रेस ना लें। आप लोगों का काम है सिर्फ प्रिपेयर करना, वो आप करते रहे। हम बहुत मेहनत करें, मैं बहुत सारे लोगों से मिलता भी हूँ इस समय। आप लोग बहुत ही अच्छे सिचुएशन में है जो अपने घरों पे बैठ के आज ये लेक्चर सुन पा रहे हैं। मैं बहुत ऐसे लोगों से मिलता हूँ जिनकी मैं आपको कंडीशंस भी नहीं बता पाता। तो कहीं ना कहीं हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम लोग उनके लिए कुछ करें। हम लोग किसी से भी फाइनेंशियल हेल्प अभी नहीं ले रहे हैं और ना ही अभी हमारा कोई ऐसा प्लान है। अगर आप लोग इसके में कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो अगर आपके घर के पास कोई ऐसा इंसान है जो अभी चीज़ें नहीं अफोर्ड कर पा रहा, राशन भी जिनके पास दो टाइम का नहीं है, आप लोग उनकी डिटेल्स हमें शेयर कर सकते हैं। हमारी टीम कोशिश करेगी वहाँ तक उनके तक पहुँचने की। फ्री फूड डिलीवरीज यहाँ पे हम लोगों ने जो करा था अभी आप लोगों को शेयर, वो बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन कर रही है, इसलिए अब हम लोग राशन पे आए हैं कि जो डेली वेजेस या मजदूर थे। तो ये सारी चीज़ें चलती रहेंगी टाइम टू टाइम। दो बार मेरे को कोविड हो चुका है तो मुझे पता है कि इस बार वाला कितना सीरियस है। आप लोगों से बस यही रिक्वेस्ट है कि आप अपने घरों पे रहें, सेफ रहें और बाहर मत निकलें। तो चलिए आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ। Okay guys, bye bye, take care. कल हम लोग जो चीज़ करेंगे वो होंगे हमारे Jammu And Kashmir का ट्रांसपोर्ट, तो काफ़ी मज़ा आएगा और काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा आप लोगों के लिए। Okay guys, bye bye, take care, all the best. तैयारी करते रहें, कल मिलते हैं।